Hello everyone, good evening, good evening dear students. कैसे हैं आप सभी लोग? कैसे हैं एक बार कमेंट करके बता दें, मेरी साउंड प्रॉपर आ रहा है? नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। भाई कैसे हैं सभी लोग? एक बार कमेंट करके सबसे पहले तो मुझे क्लियर करा दीजिए कि आप मुझे सुन पा रहे हैं, मैं ऑडिबल हूँ, मैं विजिबल हूँ, everything is fine. Thumbs up करके बताएं, और कोई दिक्कत? ठीक है, सुन पा रहे हैं सभी बच्चे? चलिए, तो एक बार मैं रेशमा सिद्दीकी फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ World Winner Academy के प्लेटफॉर्म पर। जैसा कि सर ने अभी आपके साथ डिस्कस करी हैं सारी ही चीज़ें, तो आपको पता चल गया होगा कि हमारा फाउंडेशन बैच जो है वो स्टार्ट हो चुका है और आज आपकी पहली रीजनिंग की क्लास है, पहली टॉपिक क्लास है। अभी तक जो हम लोगों ने देखा था वो एमसीक्यू सेशंस हम लोग लेकर आ रहे थे आपके लिए और हमने काफ़ी सारे क्वेश्चंस किए थे, है ना। तो आज जो है, आज से हम टॉपिक वाइज चलना स्टार्ट करेंगे और आपको जो है क्लासेस आगे की ऐप पर डेफिनेटली मिलेंगी, तो आप ऐप प्लीज़ डाउनलोड करके रखें सभी डियर स्टूडेंट्स, है ना। इसके साथ ही ओके, आ रही है आवाज़, बढ़िया, बहुत अच्छे। चलिए, आप सभी बढ़िया होंगे मुझे ऐसा लगता है, है ना। तो ध्यान रखो अपना सभी लोग, स्टार्ट करें फिर आज का सेशन, है ना। तो ज़्यादा लेट डिले नहीं करेंगे, वैसे ऑलरेडी लेट हो चुका है थोड़ा सा, तो हम लोग ज़रा जल्दी जल्दी चलेंगे। जैसा कि आपको मालूम है मैं स्पीड प्रेफर करती हूँ, तो मैं आप लोगों से यही बोलना चाहूँगी कि देखो, कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की अगर तैयारी करने जा रहे हो तो ध्यान रखना है आपको कुछ चीज़ें। पढ़ता हर बच्चा है, ध्यान रखना, हर बच्चा पढ़ रहा है, ऐसा कोई भी नहीं है कि कोई सीरियस नहीं होया जो नहीं पढ़ रहा। महत्व रखता है भाई आपकी दिशा, आपका डायरेक्शन, कि आप किस डायरेक्शन में प-, तैयारी कर रहे हैं, आपकी अप्रोच क्या है, आपकी स्ट्रैटेजी क्या है। जो एक प्रॉपर प्लानिंग के साथ काम करते हैं, जो एक दिशा निर्धारित करके पढ़ते हैं, याद रखिए सिलेक्शन उन्हीं का होना है। तो इट्स अप टू यू कि आपको कैसे प्लान करना है चीज़ें। हम बाकी आपको डेफिनेटली गाइड करेंगे, हम आपको रास्ता दिखाएंगे कि कैसे करना है, आप कैसे सब्जेक्ट पढ़ें डेली, कैसा अपना रूटीन प्लान करें, वो हम आगे चल के देखेंगे। लेकिन उसके साथ साथ आपको थोड़ा सा जो है आपको भी अपने आप को कंसिस्टेंट रखना पड़ेगा। क्लासेस आपको डेली लेनी है, टाइम से आ जाना है भाई, लेट नहीं चलेगा, मुझे लेट नहीं चाहिए, स्टूडेंट्स ऑन टाइम चाहिए रहते हैं। प्लस मैं अगर क्वेश्चंस करा रही हूँ तो थोड़ा सा आप जो है फोकस्ड रहिए, साथ साथ आप कोई भी क्वेश्चंस के आंसर फटाफट कीजिए, स्पीड मैटर करती है एग्जाम में भी, आप खुद जानते हो। ओके, मेरा नाम पूछ रहे हैं, बताते हैं, चलिए देखिए सबसे पहले तो हाँ जी।
ठीक है। ओके, मेरा नाम मेरा नाम रेशमा सिद्दीकी है डियर स्टूडेंट्स, है ना? और इससे पहले जो है मैं काफ़ी ईयर से पाँच सात साल से पढ़ा रही हूँ, अब आपके साथ इस प्लेटफॉर्म पर जुड़ चुकी हूँ। तो आई होप आपको आगे समझ में आएगा। कोई भी क्वेरी है, कोई भी डाउट है, आप बिल्कुल हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं और हम आपको बिल्कुल सपोर्ट करेंगे पूरी तरीके से। तो चलिए स्टार्ट करें आज का सेशन। लाइक दिखा दीजिए भैया, फटाफट से स्टार्ट करते हैं आज का सेशन, फिर आगे बढ़ते हैं। आज की क्लास जो है अश्विनी, वो यूट्यूब पर है, आगे की क्लासेस ऐप पर होंगी, आज आपको यूट्यूब पर ही देखना है, ठीक है ना? चलिए तो फिर शुरू करें। चलिए शुरू करने से पहले मैं मोटिवेशन से स्टार्ट करती हूँ, जैसा कि आप लोग जानते हैं। तो मोटिवेशन पहले ज़रूरी है, मोटिवेट होंगे, थोड़ा सा जोश हो जाए, थोड़ी एनर्जी आ जाए, उसके बाद जो है हम आगे चलेंगे तो पढ़ाई में और मन लगेगा, है ना? तो चार लाइनें मोटिवेट करने के लिए आपको सुना रही हूँ, तो ध्यान से सुनिएगा कि हर गम को पाला नहीं जाता, हर गम को पाला नहीं जाता, कांच की चीज़ों को उछाला नहीं जाता। हर गम को पाला नहीं जाता, कांच की चीज़ों को उछाला नहीं जाता। कुछ करना है तो मेहनत करिए, कुछ करना है तो मेहनत करो, हर बात को ऑल इज़ वेल कहकर टाला नहीं जाता, है ना? तो ध्यान रखिएगा कि चीज़ें जो हैं, आप यही सोचते रहेंगे कि चलता रहेगा, हाँ सब ठीक हो जाएगा एक टाइम पे आके, तो जब तक आप नहीं चाहेंगे जब तक ठीक नहीं हो सकता। ये परिस्थितियां जो है एक समय के बाद ख़त्म भी हो सकती हैं और जो है बेहतर भी बन सकती हैं और बुरी भी बन सकती हैं। इट्स अप टू यू, ये आपके हाथ में है कि आप चीज़ों को कैसे और किस दिशा में लेकर जाना चाहते हैं, ठीक है। अभी एज है, अच्छे से पढ़ाई करिए, बढ़िया अपना पूरा एफर्ट लगाइए, खूब हार्ड वर्क करिए। साथ ही साथ हम जो भी पढ़ेंगे, आपका काम है कि आपको उसको रिवाइज करके अगली क्लास में आना है। रिविजन ज़रूर करें, सेल्फ नोट्स बनाते रहें। इसके साथ साथ आप जो है खुद से भी अपने तरफ से अपने लेवल पर प्रैक्टिस ज़रूर करें क्वेश्चंस की, ठीक है। टेस्ट बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले तो मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि कोई भी एग्ज़ाम हो, अगर आप टेस्ट नहीं लगाते हैं ऑनलाइन तो भाई बहुत मुश्किल होने वाली है। जैसा कि सारे टेस्ट ऑनलाइन हो चुके हैं, तो आपको भी ऑनलाइन टेस्ट लगाने की आदत डालनी पड़ेगी। जब भी आप पढ़ते हो तो उसके बाद जो है आपका एक घंटा डेली टेस्ट का शेड्यूल होना चाहिए। एनी हाउ, आपको आता है नहीं आता है जो भी है, लेकिन आपको टेस्ट लगाना है। उससे आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलती हैं, है ना। एक्यूरेसी पता चलती है आपको अपनी, साथ ही साथ टाइम मैनेजमेंट करना आता है, और भी सारी चीज़ें हैं कि आप कितना आगे बढ़ रहे हो, आप अपने आप में इम्प्रूव कितना कर रहे हो, आप लैक कहाँ कर रहे हो, कमियां कहाँ हैं, आपके लूप होल्स क्या हैं, आपका स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट क्या है, ये सारी चीज़ें आपको पता चलती हैं। जब तक ये पता नहीं होगा तब तक आप कैसे काम कर पाएंगे, आप कैसे बढ़ पाएंगे, मुझे ये बताइए, है ना। तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप अगर टेस्ट लगाएंगे तो ही आपको आपकी वीकनेस, आपके स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स पता चलेंगे। तो ये अभी से नहीं अगर आप कर पा रहे हैं तो आने वाले एक हफ्ते बाद से तो उतना सिलेबस हो चुका होगा कि आप थोड़ा-थोड़ा आप कुछ सीख चुके होंगे, तो आप उसके बाद टेस्ट लगाना ज़रूर स्टार्ट करें, ठीक है। घर पे समय व्यर्थ बर्बाद ना करें, ये समय बहुमूल्य है, बहुत कीमती है, प्लीज़ इसका सदुपयोग करें, इसको समझें, क्योंकि जो टाइम अभी चला जाएगा ना वो बाद में नहीं आएगा, ठीक है। और साथ ही साथ हम तो हैं आपको मोटिवेट करने के लिए, सेल्फ मोटिवेशन इज मस्ट। हम हैं आज, कल नहीं रहे अगर, तो आपको खुद से मोटिवेट होते रहना है, क्योंकि आप ही का मोटिवेशन, आप ही की उम्मीद आपको आगे बढ़ने में हेल्प करेगी, वही मदद करेगी आपकी, ठीक है। आप बढ़े आगे सेशन की तरफ। ओके, चलिए आगे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं रीजनिंग का इंट्रोडक्शन देना चाहूंगी। रीजनिंग जैसा कि आप लोग जानते हो, हाँ रीजनिंग जैसा कि आप जानते हैं उसको एक और नाम से बुलाया जाता है जनरल इंटेलिजेंस। किसी किसी एग्जाम्स में इसको जनरल इंटेलिजेंस लिखते हैं या तर्क शक्ति या तार्किक अभियोगिता भी बोलते हैं हिंदी में। अब देखो, पहली चीज तो ये कि आप लोगों ने कभी आपने सोचा कि इस सब्जेक्ट को हमने कभी स्कूल में नहीं पढ़ा, हमने कॉलेज में नहीं पढ़ा, फिर हम इसे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हैं तो भाई क्यों पढ़ते हैं, आखिर what is the need, reasoning को डालने की कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में क्या नीड थी, जबकि वो स्कूल में भी नहीं, वो कॉलेज में भी नहीं, फिर अब क्यों? तो उसका मेन मोटो ये है कि जिस भी ऑर्गेनाइजेशन में आप जाना चाहते हैं, जिस भी आप कंपनी में काम करने वाले हो या जिस भी आप गवर्नमेंट वैकेंसी लेने वाले हो, वहाँ पर वो चाहते हैं कि आपका लॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू कैसा है, वो ये देखना चाहते हैं, है ना, कि आपकी सोचने की क्षमता कैसी है, आप चीज़ों को जल्दी कैच कर पाते हैं कि नहीं, आपको कोई काम दिया जाता है आप उसको समझ पाते हैं कि नहीं, आपकी डिसीजन मेकिंग एबिलिटी, आपकी निर्णय क्षमता कैसी है। तो ये सारी चीज़ों को देखने पर रखने के लिए, आपकी ऑब्जर्वेशन पावर कैसी है, इन सारी चीज़ों को देखने पर रखने के लिए रीजनिंग को रखा जाता है, है ना। तो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है रीजनिंग किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में। साथ ही साथ जो है बहुत इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, बड़ा मजा आता है इसके क्वेश्चन सॉल्व करने में, आपको भी बड़ा मजा आएगा, बस आप धैर्य रखिए, अब देखते जाइए। और गेम ऑफ माइंड है ना, 90% जो टॉपिक्स रहेंगे वो हमारी डेली लाइफ से रिलेट करते हैं। जो सारी चीज़ें, कैलेंडर हो गया, क्लॉक हो गया, आपने देखा होगा कोडिंग हो गया, ये सब हमारी डेली लाइफ में यूज होने वाली चीज़ें हैं, है कि नहीं। तो आप ये मानकर चलिए कि रीजनिंग का एक क्वेश्चन भी मैं कहीं नहीं जाने दूंगी आपका, आपके पूरे नंबर आएंगे अगर आप मेरे साथ मेहनत कर रहे हैं तो, लेकिन बशर्ते कि आपको काम अपने आप पर करना है, ठीक है। हम तो एफर्ट लगा रहे हैं, आपको भी एफर्ट लगाना होगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। हाँ जी, अब आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर कि रीजनिंग को दो पार्ट्स में डिवाइड करा जाता है। आप बुक्स में भी देख सकते हो, वर्बल एंड नॉन वर्बल। कितने पार्ट्स में डिवाइड करा जाता है रीजनिंग को? वर्बल एंड नॉन वर्बल, दो पार्ट्स में हमारी रीजनिंग डिवाइडेड रहती है। और हाँ जी, वर्बल एंड नॉन वर्बल दो पार्ट्स में डिवाइड रहती है। अब वर्बल का मतलब क्या होता है? तो वर्बल का मतलब होता है भाषिक। भाषिक का मतलब क्या? ऐसे सारे क्वेश्चंस, ऐसे सारे लॉजिक्स जिसके अंदर हो, जिसमें भाषा का प्रयोग होता हो, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? भाषिक बोलते हैं, ठीक है। तो लॉजिक बेस्ड ऑन लैंग्वेज, भाषा पर आधारित तर्क। अब ये नॉन वर्बल क्या है? नॉन वर्बल, नॉन वर् का नॉन वर्बल का मतलब अभाषिक या अशाब्दिक, यानी कि जिसमें शब्दों का प्रयोग ना हो, भाषा का प्रयोग ना हो, आपके सामने चित्र पर आधारित क्वेश्चंस हो। देखिए diagram based, logic based on figure या पिक्टोरियल रीजनिंग जिसको बोलते हैं, चित्र पर आधारित तर्क। तो ये सब सारी की सारी चीजें किसमें आती हैं? नॉन वर्बल में आती हैं। वर्बल के अंदर लैंग्वेज है, नॉन वर्बल के अंदर डायग्राम है, सिंपल सी चीज है, ठीक है। अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर बैंक में नॉन वर्बल का सेक्शन नहीं आता, लेकिन एसएससी हो गया आपका, पुलिस के एग्जाम्स हो गए, किसी भी स्टेट लेवल के और भी दूसरे एग्जाम्स हैं, रेलवे है, तो उन सब में नॉन वर्बल का सेक्शन इंपॉर्टेंस रखता है। ट्वेंटी परसेंट नॉन वर्बल और एट्टी परसेंट वर्बल से पूछा जाता है। तो एट्टी परसेंट वर्बल से पूछा जाएगा एंड ट्वेंटी परसेंट आपका नॉन वर्बल से पूछा जाएगा। साथ ही साथ अगर हम यहाँ ध्यान दें कि अगर वर्बल के और पार्ट्स में डिवाइड करना हो तो दो पार्ट्स में इसको डिवाइड किया जाता है। पहला है आपका कॉमन सेंस रीजनिंग, ठीक है, और सेकंड पार्ट है logical reasoning plus analytical reasoning. क्या है ये दोनों पार्ट्स? तो देखो मैं समझाती हूँ। कॉमन सेंस का मतलब ऐसे सारे टॉपिक्स जिसमें आपको कॉमन सेंस लगाना पड़े, जिसमें आपको सोचना पड़े। लाइक Coding Decoding हो गया, आपने Coding Decoding देखा होगा ना, इसमें आप ही जो हैं वो ये डिसाइड करते हैं क्या लॉजिक लगेगा, सोचते रहते हैं ना, तो कॉमन सेंस लगा रहे हैं, तो कोडिंग हो गया, सीरीज हो गया, ठीक है, मिसिंग नंबर हो गया, ये सारी चीजें किसके अंदर आएंगी? कॉमन सेंस रीजनिंग में आएंगी। बहुत सारे टॉपिक्स हैं, सब किस में आएंगे? कॉमन सेंस में। लेकिन अगर मैं लॉजिकल की बात करूं तो लॉजिकल में आपने सुना होगा नाम स्टेटमेंट एंड अजम्पशन का, कथन और पूर्वधारणा, कथन और निष्कर्ष, कथन और कोर्स ऑफ एक्शन, ये सारी चीजें किसके अंदर आएंगी? लॉजिकल में। एनालिटिकल का मतलब होता है विवेचनात्मक, यानी जिसमें इंफॉर्मेशन को हमें उसका विश्लेषण करना पड़े। लाइक आपने देखा होगा ना, ब्लड रिलेशन है, डायरेक्शन है, ये सारे के सारे टॉपिक्स किसके अंदर आएंगे? आपके एनालिटिकल के अंदर आएंगे। क्लियर है बात इतनी? बोलो भाई, हाँ या ना, समझ में आ रहा है? कोई दिक्कत? ओके। पिक्चर क्वालिटी जिसके इसमें लो आ रहा है वो थोड़ा सा रेजोल्यूशन बढ़ा लीजिए, ठीक है। पिक्चर क्वालिटी लो आ रही है तो रेजोल्यूशन बढ़ा लीजिए डियर स्टूडेंट्स, जिससे आपको तकलीफ ना आए, है कि नहीं। चलो तो बने रहना सेशन के लास्ट तक, एंडिंग तक बने रहना, छोड़ के नहीं जाना है किसी को भी, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। ये तो आप स्क्रीनशॉट ले लो अगर कोई दिक्कत है, पार्ट्स हैं बेसिकली, है ना, क्या होती है रीजनिंग, कितने प्रकार की होती है। आगे चलेंगे।
हाँ, अब अगर मैं सिलेबस की बात करती हूँ तो अब सिलेबस आपके सामने आप देख सकते हो कि अल्फ़ाबेट टेस्ट, अल्फ़ाबेट टेस्ट मतलब कि वर्णमाला का परीक्षण, ये एक टॉपिक है, इंपॉर्टेंट है, इससे एक क्वेश्चन मिनिमम आ सकता है और मैक्सिमम पाँच क्वेश्चन तक पूछता है, है ना। Coding Decoding से अगर हम बात करें तो यहाँ पर एक मिनट, हाँ जी, Coding Decoding important topic है, one of the most important topic, पाँच क्वेश्चंस तक आ सकते हैं, जिसको हम लोग संकेतबद्धता बोलते हैं या कूट लेखन कूट वाचन भी बोलते हैं, ठीक है। मैट्रिक्स आव्यूह कोडिंग का ही पार्ट है, है ना, रोज और कॉलम्स दिए जाते हैं इसमें, तो उसी में होगा। एनालॉजी का मतलब समरूपता, समरूप समरूपता का मतलब सिमिलर रिलेशन फाइंड आउट करना, सिमिलैरिटी बताना। क्लासिफिकेशन में हम लोग क्या देखते हैं, वर्गीकरण, डिफरेंट कौन सा है वो बताना है। सारे ही टॉपिक से क्वेश्चंस आ, आते हैं डेफिनेटली। सीरीज, सीरीज क्या होता है, तो सीरीज आप सभी जानते हो, श्रृंखला, सीरीज के क्वेश्चंस आते हैं, पक्की बात है, है ना, मैक्सिमम पाँच क्वेश्चन तक पूछेगा। ब्लड रिलेशन, रक्त संबंध, खूनी रिश्ते, है ना, जानलेवा रिश्ते होते हैं ना ये, तो वो वही है। तो यहाँ पर भी आपके सामने क्वेश्चंस पूछ सकता है एक दो पाँच तक, है ना, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। डायरेक्शन एंड डिस्टेंस, दिशा और दूरी सभी जानते हो, दिशाएँ कितने प्रकार की हैं, तो उससे क्वेश्चन आएगा, उससे क्वेश्चन आ सकता है, दो क्वेश्चन पाँच क्वेश्चन तक पूछ लेगा। इसके बाद ऑर्डर रैंकिंग, ऑर्डर रैंकिंग में आपने देखा होगा एक लड़का है मनोज है, बाएँ से ये नंबर पर है, दाएँ से इस नंबर पर है, तो टोटल बच्चे बताओ, ये सारी चीजें किसके अंदर आएँगी, ऑर्डर रैंकिंग के अंदर। मिनिमम एक क्वेश्चन। सीटिंग अरेंजमेंट, बैठक व्यवस्था, गोले में बिठा दो, है ना, और आप देख रहे होगे लाइन में बिठा सकते हैं, है ना, जैसे हम लोग कॉलेज में बैठते हैं, और या फिर हम बोल सकते हैं कि डाइनिंग टेबल पर बिठा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें किसके अंदर आएँगी, सीटिंग अरेंजमेंट के अंदर आएँगी। Then syllogism, one of the most important topic and one of the most confusing one. इसमें सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है स्टूडेंट्स को, क्या है, कितना सिरदर्द है, समझ ही नहीं आता, क्वेश्चन गलत हो जाते हैं, क्या करें। तो मैं आपको गारंटी दे रही हूँ, एक क्वेश्चन कहीं भी नहीं जाएगा, कहीं भी आपका एक नंबर नहीं छूटने देंगे। ऐसा सिलोजिज्म पढ़ाएँगे ना, मज़ा आ जाएगा, बिल्कुल लिख के ले लो, ठीक है। तो बिल्कुल इमेजेस के साथ पढ़ेंगे बेहतरीन तरीके से, फुल गारंटी है कि इसमें आपका एक क्वेश्चन नहीं जाने वाला है। बाकी वेन डायग्राम सिलोजिज्म का छोटू भाई है ना, तो यहाँ पर इसके अंदर आपके सामने रिलेशन बताना होता है, ये रियल लाइफ पे डिपेंड करता है, और सिलोजिज्म थोड़ा सा जो है वो काल्पनिक बातों पे चला जाता है। कैलेंडर, पंचांग जानते हो सभी लोग, कैलेंडर यूज किया है। क्लॉक, अच्छा कैलेंडर क्लॉक से क्वेश्चंस आना, क्लॉक से तो बंद ही हो गए हैं, ना के बराबर है। कैलेंडर से इक्का दुक्का कहीं कहीं क्वेश्चंस आ जाते हैं, लेकिन हम पढ़ेंगे सब कुछ, डोंट वरी। डाइस, पासा, लूडो खेला है ना, सांप सीढ़ी खेला है, बस वही पासा है, उसी के बारे में क्वेश्चंस आएँगे। Cube and cuboid, cube and cuboid मतलब घन और घनाभ, वही डाइस उसके अलग अलग जो है डायमेंशंस की बात करेगा, कलरिंग करवाएगा, कट करवाएगा, तो ये सब है इसके अंदर। इससे क्वेश्चंस इन दोनों टॉपिक में से एक क्वेश्चन आ सकता है, है ना। मैथमेटिकल ऑपरेशन, बोर्ड मास का नियम, हम इतने दिन से एमसीक्यू सीरीज ला रहे हैं, तो आपने देखा होगा मैं बोर्ड मास के क्वेश्चंस भी करवाए मैंने, तो वही है, एक क्वेश्चन पक्की बात है। अच्छा, ओके, जरा फास्ट हो जाए तो भाई बता देना है ना, पता चले बोलो मैडम समझ में ही नहीं आ रहा है तो बोल देना, स्पीड का इशू आ जाए तो, बाकी मैं थोड़ा सा स्पीड से तो चलती हूँ। तो लॉजिकल सीक्वेंस ऑफ वर्ड्स यानी कि शब्दों का तार्किक क्रम, कल ही करवाए थे डिक्शनरी वाले क्वेश्चंस, बस वही है, इन्हीं को हम लोग लॉजिकल सीक्वेंस बोलते हैं। एक क्वेश्चन पक्की बात है। चलो आगे चलते हैं, वर्ड्स फॉर्मेशन। वर्ड्स फॉर्मेशन ये भी करवा चुकी हूँ, एक बड़ा शब्द जिससे कौन सा शब्द बनता है और कौन सा नहीं बनता है, वो क्वेश्चन आते हैं, आपने देखे हैं, है ना। स्टेटमेंट एंड अजम्पशन, ये स्टार्ट हो गया हमारा लॉजिकल उसका। तो यहाँ पर कथन और पूर्वधारणा, अनुमान लगाना होता है, बेसिकली किसी की सोच बतानी होती है कि व्यक्ति क्या सोच रहा है। ओके, धर्मेश बोल रहे हैं odd man out. Odd man out का मतलब होता है क्लासिफिकेशन। ऑड मैन आउट है ना, क्लासिफिकेशन, वर्गीकरण, उसी को बोलते हैं भिन्न ज्ञात करें, उसी को बोलते हैं ऑड वन आउट, उसी को बोलते हैं क्लासिफिकेशन, है ना। तो काफी बार बुक्स में भी नाम डिफर हो जाते हैं कहीं कहीं, तो आप पूछ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, वो सारी चीजें एक ही हैं, है ना। ओके, आगे चलते हैं। कथन और निष्कर्ष, कथन निष्कर्ष के क्वेश्चन आपने देखे होंगे। Mirror water image, non verbal, यहाँ से नॉन वर्बल पोर्शन स्टार्ट हो गया। तो दर्पण और जल प्रतिबिंब, दर्पण में बताओ कैसा दिख रही, जल में बताओ कैसा दिख रहा है। फिगर कंप्लीशन, एक आकृति अधूरी छोड़ देगा और बोलेगा कंप्लीट करके बताओ ऑप्शन से। तो ये चैप्टर्स आपके ऑब्जर्वेशन वाले हैं, नज़र से करना है सॉल्व, नज़रिए का खेल है, है ना। तो वही है कि यहाँ पर आपको वही ध्यान में रखना है कि नज़रें अच्छे रखो, नज़ारे अपने आप अच्छे लगेंगे, बदल जाएंगे। और ये यहाँ पर एनालॉजी, एनालॉजी भी वही समरूपता बतानी, कौन सा चित्र किसकी तरह सेम है। क्लासिफिकेशन, ऑड वन आउट, कौन सा वाला चित्र भिन्न है। सीरीज कंप्लीशन, अब यहाँ पर चित्रों की सीरीज को पूरा करना है। देन पेपर फोल्डिंग कटिंग, कागज को मोड़ना, कागज को काटना, वहां पे जाके मोड़ना वोड़ना नहीं भाई, ऐसी गलती मत कर देना, वो मैं बताऊंगी कैसे करेंगे, कागज को नहीं मोड़ोगे, ठीक है, ऑब्जर्वेशन से करेंगे। मिसिंग नंबर, लुप्त संख्या बताओ, एक एक डायग्राम बन के आएगा, नंबर्स होंगे, अल्फाबेट्स होंगे, you have to find out which number will fill the box, है ना। देन पजल, पजल में आप जानते हो पहेली, पहेली BANKING में आती है ज़्यादातर, ठीक है, बाकी एग्जाम्स में कम आते हैं, इक्का दुक्का क्वेश्चंस RAILWAY पूछ लेता है, तो वो भी हम लोग देखेंगे सारे टाइप के। काउंटिंग फिगर्स, काउंटिंग फिगर्स आपने देखा होगा कि त्रिभुज में पूछ, त्रिभुज पूछ लेगा कोई आकृति में, स्क्वायर पूछ लेगा, वर्ग बताओ, आयत बताओ, गोले बताओ, क्यूब बताओ, ये सारी चीजें हैं। तो वो किसके अंदर आएगा, काउंटिंग फिगर में आएगा। ओके चलिए, क्लियर है यहाँ तक, कोई दिक्कत परेशानी? चलें आगे, बोलो भाई हाँ या ना, आगे बढ़ जाएं। अगर आप लेना चाहो इसका स्क्रीनशॉट तो ले सकते हो फटाफट से, फिर हम आगे चलते हैं। जितनी एनर्जी हम लगा रहे हैं ना, उतनी एनर्जी आपके साइड से भी आनी चाहिए। जब क्वेश्चन करवाऊंगी तो मुझे आंसर्स चाहिए, पहले बता रही हूँ मैं, ठीक है। चलें आगे बढ़ जाएं। ओके, यहाँ पर ख़त्म होता है और अब हम जो है आगे करने वाले हैं हमारा।
एक मिनट वेट करिए डियर स्टूडेंट्स, एक मिनट।
ओके डियर स्टूडेंट्स, थोड़ा सा डिले हो गया। हाँ कोई दिक्कत नहीं है। अभी आ रही है आवाज़? अभी आ रही है बताऊं? चलो कोई दिक्कत नहीं है ना, थोड़ा सा इशू आ गया था, थोड़ा सा बोर्ड में प्रॉब्लम हो गया था तो वो चल नहीं पा रहा था। क्लियर है? अरे भाई खराब नहीं हुआ है, कुछ भी बातें करते हो मतलब, ठीक है ना, टेक्निकल इशू हो जाता है, सबके साथ हो जाती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना। हम गए नहीं, कहीं भी नहीं गए, हम आपके साथ ही बने हुए हैं, ठीक है। चलो स्टार्ट करें फिर सेशन को। अभी आ रहा है साउंड? बताओ सभी लोग बताओ, अभी साउंड आ रहा है, कोई दिक्कत तो नहीं? स्टार्ट करें सेशन को, कोई दिक्कत नहीं है। देखो आगे बढ़ते हैं और आगे जो है हम क्वेश्चन स्टार्ट, क्वेश्चन कह रही हूँ, टॉपिक स्टार्ट करते हैं, ठीक है। टॉपिक स्टार्ट करते हैं। बोलो तो हम सब दिखाओ, बढ़े बढ़ जाएं आगे। हेडिंग डालिएगा coding decoding, coding decoding. Visibility clear है? देखकर बताओ जरा, विजिबिलिटी ऑल क्लियर, कोई दिक्कत तो नहीं? ठीक है, हिंदी में इसका नाम लिख लीजिएगा, कूट लेखन कूटवाचन। कूट लेखन कूटवाचन, और को, कोड संबंधिता भी बोलते हैं, ठीक। ओके, डोंट वरी स्टूडेंट्स, कुछ नहीं होता। देखो थोड़ा कभी कभी टेक्निकल इशू हो जाता है ना, तो मैनेज कर लिया करो, ठीक है। चलो और कोई दिक्कत तो नहीं। अब अपन चलें आगे, कूट लेखन कूटवाचन की तरफ बात करेंगे। तो पहले हम लोग जो है इसको समझ लेते हैं ये होता क्या है। Coding डिकोडिंग बेसिकली बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मैंने अभी आपको बताया मैक्सिमम कितने क्वेश्चन, पांच क्वेश्चन तक पूछ सकता है, मैक्सिमम पांच क्वेश्चन तक पूछ सकता है, मिनिमम एक से दो क्वेश्चन तक आ सकते हैं, है ना। अच्छा, अब मैं ये बताने जा रही हूँ कि भाई कोडिंग होता क्या है। तो आपने देखा होगा क्वेश्चंस हमने करे हैं लास्ट क्लास में, काफ़ी करे कि एक वर्ड देगा उसे किसी पैटर्न पर कोड करेगा, एक वर्ड और देगा आपसे बोलेगा फिर से इसको कोड करके सेम पैटर्न पर बताओ, है ना। तो यही करना होता है। तो अगर मैं बात करूं आपसे कि रियल लाइफ में कहाँ यूज होता है, तो बता पाओगे सभी लोग कि रियल लाइफ में कहाँ यूज होता है कोडिंग डिकोडिंग? रियल लाइफ में कहाँ यूज होती है हमारी कोडिंग डिकोडिंग, ठीक है।
ओके, तो रियल लाइफ में जो है आपने देखा होगा एंड्रॉयड फोन्स में प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में यूज़ होती है, बॉर्डर पर हमारे सोल्जर्स जो हैं कोडिंग में एक दूसरे से संवाद करते हैं, तो ये सारी चीज़ें हैं, तो रियल लाइफ में भी कोडिंग यूज़ होती है। अगर मैं कॉन्सेप्चुअल बात करूं तो इसको तीन पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, है ना। मतलब अगर हम देखें तो तीन प्रकार से हमसे कोडिंग पूछेगा। पहला होता है लेटर कोडिंग, यानी अक्षर कूट लेखन। लेटर कोडिंग, अक्षर कूट लेखन, ठीक है, यानी अक्षरों से रिलेटेड आपका क्या हो जाएगा, कोडिंग आएगी, तो उसको बोलते हैं अक्षर कूट लेखन। दूसरा होता है हमारे पास नंबर कोडिंग। नंबर कोडिंग तो बोलते हैं अंक कूट लेखन या संख्या। तीसरा होगा आपका सेंटेंस कोडिंग। सेंटेंस कोडिंग को हम लोग क्या बोलेंगे, वाक्य पर आधारित कोडिंग, वाक्य पर आधारित कोडिंग, ठीक है। इतनी बात क्लियर है कि लेटर कोडिंग, नंबर कोडिंग और सेंटेंस कोडिंग तीन प्रकार की कोडिंग होती है। अगर लेटर कोडिंग या नंबर कोडिंग की बात करें तो दो चीजें आपको याद होनी चाहिए, बताओ क्या क्या, प्लेस वैल्यू और अपोजिट। प्लेस वैल्यू यानी अक्षरों के क्रमांक, अक्षरों के क्रमांक क्या याद होने चाहिए आपको, अक्षरों के क्रमांक याद होने चाहिए। साथ ही साथ अपोजिट याद होने चाहिए। अपोजिट मतलब कि विपरीत, जैसे बोलो ए का उल्टा कौन, ए का उल्टा कौन, जेड, है ना। तो एग्जाम्पल के लिए अगर हम बोलें तो ए का उल्टा जेड, बी का उल्टा वाई, इस तरीके से। यहाँ पर बोलेंगे तो ए का नंबर वन, बी का नंबर टू, इस तरीके से, ठीक है। तो आज का जो काम है, आज हम इन्हीं को याद करने वाले हैं। पहली क्लास इंट्रोडक्शन है तो इसी से शुरुआत करेंगे। आप ये समझिएगा कि अभी तक आपने, हो सकता है आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स को याद हो, आपने अलग-अलग उनको याद करे होंगे, लेकिन आज जो हम देखेंगे एक बहुत अच्छी सी टेक्निक देखेंगे, बहुत अच्छी सी स्टोरी के थ्रू आपको दोनों चीज़ें मैं याद करवाऊंगी। तो विदाउट एनी डिले बताओ स्टार्ट करें, स्टोरी स्टार्ट करें डियर स्टूडेंट्स, समझ में आ रहा है? ठीक है, समझ में आ रहा है, स्टार्ट करें स्टोरी। तो सबसे पहले हेडिंग डाल लो, इसको नोट करने के बाद अपोजिट ऑफ लेटर्स। क्या हेडिंग डालोगे, अपोजिट ऑफ लेटर, ठीक है। तो पहले सबसे पहले मैं एक अपोजिट बताने वाली हूँ आपको। इसमें हम आज जो एक स्टोरी देखेंगे, स्टोरी के थ्रू आज ही की क्लास में पक्का लिख के दे रहे हैं आपको, सारे के सारे अपोजिट डेफिनेटली याद हो जाएंगे, है ना। मैं मिटाने जा रही हूँ इस सबको। चलिए हेडिंग लिखिएगा, अपोजिट, अक्षरों के विपरीत, अक्षरों के विपरीत, सारे विपरीत पहले लिख दे रहे हैं। सारे के सारे अपोजिट एक लाइन से आप लोग लिख लीजिए। मेरे पास स्पेस कम था तो मैंने ब्रेक करा है।
ठीक है, मैथ्स पंद्रह तारीख से शुरू होगा सिद्धार्थ जी। ओके, सारे के सारे अपोजिट एक लाइन में लिख लो, फिर आगे चलते हैं। चलिए, तो लिख लिए होंगे आई होप आप लोगों ने। तो हम जो अपोजिट देखने वाले हैं ना, इनको हम देखेंगे एक ऐसे बेहतरीन स्टोरी के साथ जो आज आपको याद हो जाएगी बिल्कुल। ठीक है, शुरू करूं? बताओ रेडी हो? शुरू करें? तो सुनिएगा ध्यान से मेरी बात कि आप और आपका दोस्त जो है वो घूमने जाने वाले हो, आप और आपका दोस्त घूमने जाने वाले हो और घूमने की प्लानिंग कर रहे हो। अब यहाँ पर उसी प्लानिंग में, उसी घूमने जाने की पूरा का पूरा जो आपका रहेगा उसी में आपके सारे अपोजिट इंक्लूड होते जाएंगे, ध्यान से सुनिएगा, है ना। तो आपका फ्रेंड आपको कॉल करता है और कॉल करके क्या कहता है कि भाई आज अपने को घूमने चलना है, है ना। क्या बोला उसने? भाई आज अपने को घूमने चलना है। तो बहुत से लोग आज ना बोलकर क्या बोलते हैं, आज, है ना। एक्सेंट होता है सबका अपना अपना, तो आज ना बोलकर वो भी क्या बोलता है, आज। तो उसने बोला भाई आज अपन घूमने चलेंगे। अब घूमने कैसे जाते हैं आप बताओ मुझे, किस चीज किससे घूमने जाते हो आप? तो अभी हम लोग बाइक से जाते हैं ना, कार वाले नहीं हुए तो बाइक से जाते हैं, तो बाइक से घूमने जाएंगे, तो आज बाइक से, है ना। तो हम किससे घूमने जाएंगे? बाइक से घूमने जाएंगे। तो आज बाइक से, कौन सी बाइक से? तो एक कोई भी बाइक का नाम आपको बताना है जिसमें सी एक्स आ जाए, सी एक्स। तो सी एक्स वाली बाइक आपको याद होगा, एक यामाहा क्रक्स करके पहले बाइक थी, अभी भी रहती है मगर अभी कम दिखाई देती है, है ना। तो अपडेटेड आ गई है तो यामाहा क्रक्स को कोई नहीं पूछता, तो वो कम दिखाई देती है। तो आज बाइक से, कौन सी बाइक से? क्रक्स से घूमने जाएंगे। घूमने जाएंगे, कहाँ घूमने जाएंगे? तो हम लोग घूमने जाएंगे डिज्नी वर्ल्ड, ठीक है। तो आप अपने फ्रेंड के साथ कहाँ घूमने जाने वाले हो? डिज्नी वर्ल्ड। तो आज बाइक से, कौन सी बाइक से? क्रक्स से आप कहाँ घूमने जाओगे? डिज्नी वर्ल्ड। वो देखो हांगकांग पहुंचा दिया हमने क्रक्स को, है ना। तो आज बाइक से, कौन सी बाइक से? क्रक्स से डिज्नी वर्ल्ड जाओगे। आप घूमना किस समय में पसंद है? थोड़ा ठंडा मौसम हो जाए इवनिंग में, तो इवनिंग में घूमने जाओगे। तो ये आपके दोस्त ने कहा कि भाई आज अपन बाइक से, कौन सी वाली बाइक? क्रक्स से इवनिंग, सॉरी डिज्नी वर्ल्ड चलेंगे। कब? इवनिंग में। रास्ते से अब देखो गाड़ी लेके जा रहे हो तो पेट्रोल डलवाना पड़ेगा, फ्यूल डलवाना पड़ेगा। तो फ्यूल डलवाएंगे अपन, फ्यूल डलवाएंगे कहाँ से डलवाएंगे? जीटी रोड से। कहाँ से डलवाओगे? जीटी रोड, जगह का नाम है जीटी रोड से हम फ्यूल डलवाएंगे। इतनी बात कही उसने कि आज बाइक से, कौन सी बाइक से? क्रक्स से डिज्नी वर्ल्ड जाएंगे। कब? इवनिंग में। रास्ते से फ्यूल डलवाएंगे भाई, कहाँ से? जीटी रोड से। अब आपने उससे पूछा ये बताओ कि कितना समय लगेगा वापस आने में, तो क्या बोल सकते हो समय को? एच एस से आवर्स। क्या बोल सकते हो? आवर्स। कितने आवर्स लगेंगे वापस? आई आर से याद रखिएगा, इधर, कहाँ पे? इधर।
ठीक है, कितने आवर्स लगेंगे वापस इधर आने में। समझ में आ रही है बात? क्या क्या बात हुई कि आज बाइक से, कौन सी बाइक से, क्रक्स से डिज्नी वर्ल्ड जाएंगे इवनिंग में, फ्यूल डलवाएंगे जीटी रोड से, फिर आपने पूछा कितने आवर्स लगेंगे वापस इधर आने में। तो आप गए, बेहतरीन घूमा, फिर आप घर आए और आप घर आके आपने देखा ना एग्जॉस्ट हो जाते हैं, थक जाते हैं, तो चाय कॉफ़ी पीने का बड़ा मन करता है। तो आपने अपने दोस्त से बोला कि भाई प्लीज़ जा, जे फॉर जा, याद रखो, प्लीज़ जा, क्यू से के, जाके, क्या बोला आपने, भाई प्लीज़ जाके कप, के से का और पी से प, कप, काय का कप, कॉफ़ी या चाय का, तो भाई प्लीज़ जाके कप लाओ, एल फॉर ला और ओ से ओ, तो क्या बोला, भाई प्लीज़ जाके कप ला दो, है ना, आपको चाय पीनी थी तो आपने बोला। अब वो भी थका हुआ है ना, आप ही की तरह है, बिल्कुल कामचोर, तो उसने क्या बोला, भाई एम से मैं और एन से नहीं ला रहा, एम से मैं और एन से नहीं ला रहा, साफ मना कर दिया उसने। और यहाँ पर जो है आप फिर मुंह बना के बैठ गए और खुद ही जाके कप लेकर आए। तो इस तरीके से स्टोरी एंड होती है। आई होप आप लोगों को बहुत अच्छी लगी होगी। एक बार नोट डाउन कर लें और साथ ही साथ जो है उसके बाद आगे चलते हैं। चलिए नोट डाउन कर लीजिए, एक बार और देख लेंगे इसी चीज़ को। अच्छी लगी ट्रिक, अच्छी लगी ट्रिक तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ, बिल्कुल है ना, मज़ा आ गया, एकदम धुआंधार हो गया ना। तो ये कहीं नहीं देखा होगा, सिंगल सिंगल देखे होंगे, ये कहीं नहीं देखा होगा। तो हमने स्टार्टिंग इससे करी क्योंकि आपको खुद पता है कि प्लेस वैल्यू और अपोजिट का रोल Coding Decoding के अलावा सीरीज में, क्लासिफिकेशन में, एनालॉजी में, अल्फ़ाबेट में हर जगह होगा। जब होगा तो इसको याद होना चाहिए। एग्जाम में जाके एक तरफ लिखने वाली ट्रिक मत अपनाना कि लिख दिया और फिर पेज पलट के बार बार देख रहे हैं, है ना, तो याद होना चाहिए। ठीक है, क्या बात है, मतलब कमेंट्स आने लगे, मजा आ गया। फिर से बता दें एक बार, ठीक है, बिल्कुल फिर से बता देते हैं, आप लोग नोट कर लीजिए। ठीक, चलो भाई, यही तो हम चाह रहे थे कि आप लोगों को अच्छा लगे, दैट्स इट, है ना, तो हमारी मेहनत सफल हो जाती है। एक बार और देख लो, क्या था कि आप घूमने जाने वाले हो अपने दोस्त के साथ, तो आपका दोस्त आपको कॉल करता है और कॉल करके कहता है कि भाई आज एफ ए जेड से याद रखना, आज है ना, आज घूमने चलेंगे। बी वाई किससे, बाइक से। सी एक्स क्या, बाइक का नाम क्रक्स। कहाँ जाओगे, डी डब्ल्यू से डिज्नी वर्ल्ड। कब जाओगे, ईवी से इवनिंग। फिर रास्ते से एफ यू से फ्यूल डलवाओगे, कहाँ से, जी टी से जीटी रोड। फिर आपने पूछा ये बताओ पहले तो कितने घंटे लगेंगे, कितने एच एस से आवर्स लगेंगे वापस इधर आने में। घूम के गए, घूम के आए, बढ़िया, बहुत मस्ती करी। उसके बाद घर आए तो आपको चाय पीने के लग रही है, आपने बोला भाई प्लीज जे से जा और क्यू से के, जाके कप, के पी से कप, एल ओ से लाओ। तो उसने क्या बोला, उसने बोला मैं नहीं ला रहा, एम से मैं और एन से नहीं ला रहा।
चलिए thank you so much I hope आप सभी को अच्छा लगा होगा। ठीक है? ओके तो आज पहली क्लास थी, आज यहीं तक हम कंटिन्यू आज हम यहीं पर इसको स्टॉप कर रहे हैं। कल हम प्लेस वैल्यू भी देखेंगे, साथ ही साथ हम क्वेश्चंस भी करेंगे। आज आपके लिए होमवर्क में है कि आप इसको याद करके आएँगे। बिल्कुल अच्छे से मुझे कल की क्लास में आपके थ्रू ये याद चाहिए। साथ ही साथ हम क्वेश्चंस करेंगे, बहुत अच्छे एक्साइटिंग और उसके बाद जो हम धीरे धीरे करके आगे बढ़ेंगे, है ना? तो अब आपकी जो अगली क्लास रहेगी उसमें आप लोगों को रहना है भाई तो जाइएगा नहीं, ठीक है? फिर मिलते हैं रीजनिंग की क्लास में कल। तब तक के लिए stay motivated stay blessed thank you everyone.